विक्सीत भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चितों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाओ, गरीब, किसान, मद्दिमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री, निर्मराजी और उनकी टीम को इस अइतियासिक बजेट के लिए बधाई देता हूँ साथियों परंपरागत रूप से, अपने हाथ से, औजारों और टूल्स से कड़ी महनत कर, कुछ न कुछ सुरुजन करने वाले करोड़ों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मृति, अंगिनित लोगों की बहुत लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाद अनेक पोधसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की विवस्था की गई है पी-एम विश्वकर्मा काउशल सम्मानी यानि पी-एम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बडलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाए हो कारोवार, रोजगार में व्यवस्थ महलाए हो या घरकाम में व्यवस्थ महलाए हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए बीचे वर्षों में सरकार ने अनेक वीद कदम उठाये हैं जल जीवन मीशन हो, जुला योजना हो, पियम हावास योजना हो ऐसे अनेक कदब इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महिलात सेल फेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एकवायर कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिलेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेलफ एल्प गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महिलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्दन एकाउन के बाद ये विशेस बचत योजना सामान ने परिवार की गुरूहने माताओ बेहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहतारिता को ग्रामीन अर्थववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज कैपेसिटी बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी ऐलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों और शुपालकों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत में लेगी साथ योग अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए है आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है भारत में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए अवश्चक है नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान अवश्चक है इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोच्षान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाई गई है स्री अन्नकोद दी गई प्राफित्ता से देश के छोटे किसानों हमारे आदिवादी भाईवें जो किसानी करते हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वासियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा ताथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू एकोनोमी पर बहाद अधिक बल दिया है एस्पिरेश्टल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ड, वोटरवेज, हर खेत्र में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेसेंट इंफ्रासेक्टर चाहिए दो हजार की चौदा की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो परसंड से जानदा के वृद्धी की गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्य का अभूत्परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर प्यादा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए अवसर अप्लब्द कराएगा इस बजेट में इज अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्द्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढाया गया है MSM के लिए दो लाग करोब रुप्य के अतिरिक तरण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजम्टिव टेस्क की लीमिट बढ़ने से MSM को ग्रो करने में मदद मिलेगी बड़ी कमपनिया द्वारा MSM को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई यही है साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमबर विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्त हो जीवन के हर क्षेत्र में आज भारत का मद्यमबर एक प्रभुग धारा बना हुआ है संब्रुद्ध और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमबर एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति यह भारत का विशे सामर्त है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमबर भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमबर को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अनेकों निर्णे लिए और इज ओफ लिविंग को सुनिशित किया है हमने टैक्स रेट को कम किया है साथ ही प्रोसेस को सिंप्लिफाइड ट्रांस्परेट और फास्ट किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्ची और विक्सित भार्ट के निर्मान को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बार निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बढ़ाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समर्द भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्न भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बाद बाद धन्यवाद